नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे 4 जुलाई 2024 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस दिन को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो वन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, 1 जुलाई को भारत में राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को डिटेल्स में। तो डॉक्टर विधान चंद्र रॉय की स्मृति में 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस के रूप में मनाया जाता है और डॉक्टर विधान चंद्र रॉय भारतीय चिकित्सा संघ और भारतीय चिकित्सा परिषद के संस्थापक सदस्य हैं। और पहला राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस कब मनाया गया था? तो पहला राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस जो है ये 1 जुलाई 1991 को मनाया गया था। और डॉक्टर बी सी रॉय को 1961 में भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से इनको सम्मानित किया गया था 1961 में। नेक्स्ट पॉइंट है, 1976 में भारतीय चिकित्सा परिषद ने चिकित्सा में डॉक्टर बी सी रॉय पुरस्कार, डॉक्टर बी सी रॉय राष्ट्रीय पुरस्कार की स्थापना की थी। कब की थी ये? 1976 में। और इसे भारत में चिकित्सा का सर्वोच्च पुरस्कार माना जाता है। अगर बात करें थीम की, तो theme of the 2024 national doctors day की क्या थी? तो ये थीम थी हीलिंग हैंड्स केयरिंग हार्ट्स। इसकी क्या थी? थीम थी 2024 में। क्वेश्चन नंबर 2 है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू की है? तो ये योजना शुरू की है राजस्थान सरकार ने। तो 2 का सही आंसर है ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 3 है, किस राज्य सरकार ने एनटीआर भरोसा पेंशन योजना शुरू की है? तो 3 के आप यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं। तो 3 का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, आंध्र प्रदेश सरकार ने एनटीआर भरोसा पेंशन योजना की शुरुआत की है। तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? चंद्रबाबू नायडू। इन्होंने 1 जुलाई 2024 को राज्य में एनटीआर भरोसा पेंशन योजना की शुरुआत की है। क्वेश्चन नंबर 4 है, विश्व खेल पत्रकार दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व खेल पत्रकार दिवस जो है ये प्रतिवर्ष मनाया जाता है 2 जुलाई को। तो 4 का सही आंसर है ऑप्शन बी। तो हर साल 2 जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस मनाया जाता है। और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स प्रेस एसोसिएशन ने पेरिस में 1994 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक के दौरान एक संगठन के रूप में एआईपीएस की स्थापना दिवस को मनाने के लिए 2 जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस की स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर 5 है, हाल ही में उप सेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में उप सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है यहाँ पे लेफ्टिनेंट जनरल एन एस राजा सुब्रमणि जी को। तो 5 का सही आंसर है ऑप्शन बी।
तो lieutenant general N S Raja Subramani ने 1 जुलाई 2024 को उपसेना प्रमुख के रूप में पदभार ग्रहण किया है। उन्होंने पूर्व उपसेना प्रमुख जनरल उपेंद्र द्विवेदी का स्थान लिया है, जिन्होंने 1 जुलाई 2024 को 30वें सेना प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस देश ने यूरोपीय संघ परिषद की अध्यक्षता ग्रहण की है? तो सिक्स का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए हंगरी। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान पर तीसरा संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है? तो ये आयोजित किया गया है कतर में। सेवन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। तो अफगानिस्तान पर तीसरा संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन कतर की राजधानी दोहा में 30 जून और 1 जुलाई 2024 को ये आयोजित किया गया है। और अफगानिस्तान पर शासन करने वाले तालिबान ने पहली बार अफगानिस्तान पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन में भाग लिया है, यहाँ पे पहली बार। और संयुक्त राष्ट्र द्वारा आयोजित इस सम्मेलन में 25 देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के विशेष प्रतिनिधियों ने भाग लिया है, जिनमें यूरोपीय संघ, इस्लामिक देशों का संगठन और शंघाई सहयोग संगठन भी इसमें शामिल हैं। और भारत का प्रतिनिधित्व विदेश मंत्रालय में संयुक्त सचिव जेपी सिंह ने भारत का यहाँ पे प्रतिनिधित्व किया है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारतीय सेना किस देश की सेना के साथ संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री आयोजित कर रही है? तो किस देश की सेना के साथ कर रही है? तो यहाँ पे एट का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए थाईलैंड की सेना के साथ। तो भारतीय सेना ने थाईलैंड के टॉक प्रांत के फोर्ट वाचिराप्रकन में रॉयल थाई सेना के साथ अपना संयुक्त सैन्य अभ्यास मैत्री शुरू किया है थाईलैंड की सेना के साथ। और यह अभ्यास कब से कब तक चलेगा? तो एक से पंद्रह जुलाई 2024 तक ये अभ्यास चलेगा। और द्विपक्षीय मैत्री अभ्यास भारतीय सेना और रॉयल जो थाईलैंड की सेना है इसके बीच 2006 में ये शुरू किया गया था। क्वेश्चन नंबर नौ है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा उड़ान प्रशिक्षण संगठन किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा महाराष्ट्र में। नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस, अंडर 23 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो भारत ने कुल टोटल जीते हैं यहाँ पे आठ पदक। तो दस का राइट आंसर है ऑप्शन बी। कौन कौन से आठ पदक, तो पढ़ते हैं इनके बारे में यहाँ पे। तो अंडर 23 एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 जॉर्डन के अम्मान में ये आयोजित की गई।
जहां भारत ने कुल आठ पदक जीतकर प्रतियोगिता में शीर्ष स्थान हासिल किया है। और भारतीय पहलवानों ने फ्री स्टाइल कुश्ती में चार स्वर्ण पदक, दो रजत और दो कांस्य पदक जीते हैं। और सत्तर किलोग्राम वर्ग में अभिमन्यु, बयानवे किलोग्राम वर्ग में जॉइंटी कुमार और सत्तानवे किलोग्राम वर्ग में साहिल जगलान और 125 किलोग्राम वर्ग में अनिरुद्ध कुमार ने ये स्वर्ण पदक जीता है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आती है। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।